सत्स्रीय काल जी मेरे यूटूब चैनल ते तो अधा हार्दिक स्वागत है आज जड़ी जड़ी मेरी वीडियो हुआ एहे PSSSB दे पंजाबी दे सलेवस तब बहुत ही जरूरी पाड सिखतरम दे बारे एक ज़सी कवर करांगे जिसदे बहुत ही जड़ी कोशन्स ने हारवर एक्जेम्स दे विच बुच्छे जान देने ते ज़्यादा समा ना लेंदे हुए आपा इस दे शुरुवात कर दे हैं ते सब्तो पहला जिस तरह तुसे मैं स्क्रीन शियर किती हुए और इस दे उपर तुसे देख सकते हूँ के सब्तो पहला ता अपा गुरु सहबाना दे बारे जड़ा हैगा कवर करांगे इस दे विच की यगाच जेडे सब्तो साथ पहले गुरु सीगे गुरु नानक देव जी सब्तो पहला उपर ओना दे पिता जी दा नाम लिख्या है ओना दे पिता जी सन मैता कालु जी ते उन्नादे सुपत्नी सन मातास लखनी जी उन्नादे दो स्पुत्तर सन शिरिजद अते लखमी दास एसे तरही साथे दूसरे गुरू सन गुरू अंगदेव जी एन्नादे पिता जीदा नाम पाई फेरू जी सी अते स्पत्नी माता खीवी जी सन एना दे दो स्पुत्र दासू ते दातू अते इक स्पुत्री बीबी अमरोजी सन तीसरे गुरु गुरु अमरदास जी होई एना दे पिता तेज पांड सन अते एना दे स्पत्नी दा नाम माता मंचा देवी सी इनन दे दो स्पुत्र मोहरी ते मोहन होए ते दो स्पुत्रियां दानी अते पानी होन्या इसतरी के नाल चोथे गुरु सन गुरु रामदाश जी इनन दे पितादनाम हरीदाश जी अते इनन दे तेन स्पुत्र सन पिर्थी चंद गुरु अर्जन देव जी आते महांदेव जी पंजमे गुरु गुरु अर्जन देव जी होई एनना दे स्पतनी सन माता गंगा जी आते एनना दे स्पुतर सन गुरु हारगोबिन जी गुरु हारगोबिन जी दे अगे दोस्पतनीया सन जिना दे विच पहले सन माता दमोदरी जी माता दमोदरी जी दे संतांचन बाबा अनीराई जी बीबी बीरो जी बाबा गुर्दिता जी बाबा गुर्दिता जी दे संतांचन गुरु हाराई जी जो कि सिखान दे सतमे गुरु होए एनना दे स्पतनी सन माता सुलखनी जी इनना दे दो स्पुत्तर होए राम राय अर्थे श्री गुरु हरक्रेशन जी जेडे सान ओहो अपने अठमे गुरु सान इस्तो बाद गुरु हर गोबिन जी ते माता नानकी जी दे स्पुत्तर सान गुरु तेग भादर जी गुरु तेग भाद जी जे स्पतनी सन माता गुजर कौर जी अते इनन दे स्पुतर सन गुरु गोबिन सिंग जी गुरु गोबिन सिंग जी दिया तिन स्पतनी सन माता साहिब कौर जा माता साहिब देवान माता जीतो जी अते माता सुन्दरी जी आगली स्लाइड दे विच आप पढ़ांगे के गुरु बखवा गुरु से बाना जानमस्थान केडा केडा होया किनि समेली हुगुर गदी दे विराजमा रहे को दो जौती जो समाई थी उनना वरे कुछ खास चीज जैजेडियां की हर वार वखवाक जेडे एक्जैमस हुदेने पी रीप्रास भी दे उनना जीच हर वार पुछियां जान दियाने ताँ अपने पहले गुरु गुरु नानक देव जीदा जानम 1439 स्वीन होया राय पोई दी तलवंडी विखे होया जोके हुन ननकाना साहिब के हजन देटे पाकिस्तान देवेचे ए जोती जोत 1549 स्वीन स्माई अते कर्तारपूर साहि विखे समाई संजो के लहोर पाकिस्तान देवेच wię इनननौ बेई नदी देवेच इनननौ ग्यान प्राप्ती होय सी उस वक्त इनननने तीस साल उमर सी आते इस्तो बाद ही इननने अपनियां उदासियां कीती है सण इनने बहुत इंपोर्टन लंगर पर था जेडी सी और गुरू नानक देव जी ने शुरू किती सी गुरू अंगर देव जी इनने दा जनम 1544 इस्वीन होया मते दी स्राए मुक्त सर देविच होया इह गुर्टा गदी ते गुरू नानक देव जी तो बाद 1549 इस्वी तो लेके 1552 इस्वी तक विराज मान रहे 1552 इस्वी नू गुरू साहिब जी जोती जो समागे अते इह जोती जो खंडूर साहिब समाई सन इननने मल अखाड़े दी शुरुआत कीती गुर्मुखी लिपी दी शुरुआत सी ज़रियो गुरू अंगर देव जी ने कीती सी जो के कई बार पुच्छे आ गया है गुरू अमर्दाह जी गुरू अमर्दाह जी दा जानम 1489 इस्वी नू होया बासर के जिला अमर्सर देविच होया इह गुर्ता गदी ते 1572 तो 1574 इस्वी तक वी राजमान रहे इन इह जोती जो 1574 इस्वी नू समाई गो इंदवाल साहि बिखे समाई सन इनने मंजी प्रथा दी जड़ी शुरुआत कीती सी अथे बाई मंजीयां दी स्थाबना कीती सी ता जो इन मंजीयां दा काम की सीगा के सिखता रमदा परचार करना क्योंकि गुरु आप जी जो सन ओ काफी बेर्द सन ते तां करकि जड़ा सारा काम सी हो मंजीया जड़ा दे मुखी सन ओ एक काम कर दे सन इस्तो लावा गुरु जी ने संगतों पहला पंगत दी प्रथाज लाई कि जो भी गुरु जी दर्शन करना वे पहला हूँ जड़ा लंगर छके ते इस्तो बाद गुरु रामदाः जी गुरु रामदाः जी जेडे सान उनना जनम 1534 इस्वी नू होया चूना मंडी लहौर विखे होया गुरु जी 1574 इस्वी तो 1581 इस्वी ता गुरु गदी ते वी राजमान रहे गुरु जी गोईंदवाल साहिब विखे 1581 स्वी दे विच जोती जो समाई इननने मस्तांदप रथादी जड़ी शुरुआत कीती सी जोके काफी इंपोर्टेंट है गुरु अर्जन देव जी गुरु अर्जन देव जानम गोईंदवाल साहिब विखे 1573 इस्वी नू होया एह गुर गदी ते 1581 इस्वी तो लेकी 1606 इस्वी तक विराजमान रहे गुरु जी जोती जोत लहार विखे समाई 1606 इस्वी देविच गुरु जी नू जड़ा एह गाए मोगलान दे हत्थोशी ही दीव प्राप्ट कीती सी गुरु जी ने पहले गुरु होय स्थान ते इनना ने दुस्वांद दी जड़ी प्रथा सी ओ शुरू कीती सी गुरु जी कीरतपूर साहिब एह 1606 इस्वी नू जोती जोत समाई गुरु जी ने मीरी ते पीरी दियां दो तलवारां ता अनकीतियां सन अते नननू बंदी छोड़ दाता दे नामनाल वी जाने जानता है गुरु हाराय जी गुरु हाराय जी दा जानम 1630 इस्वी नू कीरतपूर साहिब एह 1664 लेके 1651 इस्वी ताक गुरुगदी ते वी राजमा रहे कीरतपूर साहिब एह 1681 इस्वी देवेज एह जोती जोत मागे गुरू हर क्रिषण जी दा जानम 1656 तो 1664 तक वी राज्द मा रहे गुरू जी दिल्ली वी खे 1664 ते वी जोति जो समा गई युथ लाग गई सी गुरू जी नो बाला पीर दे नामनाल वी जाने जन्द है गुरू तेग बहादर जी गुरु तेगभादर जी दा जानम 1621 इस्वी नू अम्रित सर्विखी होया गुरु जी गुरु गद्धी ते 1664 लेके 1625 इस्वी तक वी राजमान रहे गुरु जी चादरी चौंक दिल्ली विखे गुरु जी ने शहादत हसल कीती 1665 इस्वी देविच गुरु जी नू हिंद दी चादर दे नामनाल वी जाने आ जानता है गुरु गोबिन सिंग जी गुरु गोबिन सिंग जी दा जानम 1666 इस्वी नू पठना विखे होया गुरु जी गुरु गदी ते 1675 इस्वी तक विरास मान रहे गुरु जी इस्वी नू ना देड महरास्टर देविच जोती जो समागे गुरु जी ने एथे मसंदप रथा जेडी सी जो के गुरु रामदा जी द्वारा शुरू किती की इस्वी गुरु जी ने उसनों खतम कर लिता जो के काफी इंपोर्टेंटा दे जाद रखनवारी गाले आगली स्लेट देविच अपपड़ांगी के वकवा गुरु सहबाना ने केड़े केड़े शेहर सी जा नगर सी बसाई अधे उसमेदे मुगलबाद सा कौन कौन सान गुरु नानक देव जी ने करतार पूर सहब नो बसाया जो के लहौर पाकिस्तान दे विचे उसवा उन्ना दे समेदे जडे मुगलबाद सा सी गे उसी गे बाबर ते शेर सांशूरी गुरु अंगर देव जी ने खडूर सहब साया सी जो के तरन तार नवीचे उन्ना दे समेदे मुगलबाद सा सन ही मायो अथे शेर सा सूरी गुरु अमरदा जी ने गोईंदवाल साहब नो बसाया सी अन्ना दे टैम दे जो मुगलबाद सा सन ओक सन अकबर ऐसे दरें गुरु रामताँ जी ने अमरित सर नो बसाया जिन्द था पहला नाम राम सर पुर्जा गुरु का चक किया जान्दास थी उनना दे समय ते भी मुगलबाद सा अकबर ही सन गुरु अरजन देव जी ने तरनतार नो 1590 स्वी देविच वसाया करतारपूर जोके जलंदर देविच है नो 1594 देविच वसाया गुरु जी ते समय ते अकबर अते जाहांगीर मुगलबाद सा सन गुरु हार गोबिन जी कीरतपूर साहब उन्हाने स्यार बसाया अतो उन्हादे समेदे मुगलबाद सासान जहांगीर अते सान जहां गुरु हाराई जी गुरु हाराई जी दे समेदे मुगलबाद सासान साज जहां औरंग जेब गुरु हार कृष्ण जी उन्हादे समें ते भी औरंग जेब सी गुरु तेग बहादर जी गुरु तेग बहादर जी ने चाकनान की जिसनों होना नंदपुर साब दे ना जाने जन्दा है बसाया सी ते उन्हादे समें ते भी मुगल बासा औरंग जेब ही सी गुरु गोबिन सिंग जी गुरु गोम सिंग जी ने पॉंटा सही बिसाया सी या ते उनारे समेटे और अरंग जेब थे बहादर सास्तान जो दसा गुरु आंदे इस टैम थी जिनने भी जड़े मुगल बास सा रहान उस सारे मुगल ही उस टैम मुगल इंपीरियर ही सी हुन अगला मोस्ट इंपोर्टेंट है जी जी दे विच है अभी वक्वा गुरु सहबाना ने कीडियें कीडियें रचनामा की थी या ते इत पुछ सक देवी रचना जड़ी है और कि इस गुरु सहबान दी है जिसतरे केनार पहले गुरु नानक देव जी ने जब जी साहिब, आसा दीवार, ओंकार, सिद्ध गोष्ट, बारा महा, 974 मंत्र जेडे सन और रचे सन गुरु अंगा देव जी ने पाई बाले वाली जनम साखी लिखी सी जोके गुरु नानक देव जी दी ही जीवन साखी स मतल्व के उन्ह ने जीवन गाथा सी गुरु अमर्दाजी ने नंत साहिब रच्या सी गुरु अर्जन देव जी ने आधी ग्रांत ज sagen अते लामा ते कोडियां वी गुरु रामदाजी द्भारा दी ही रचना माहन जोके इंपोडेंघ जाधर रखनवाली गाले गुरु अर्जन देव जी गुरु अर्जन देव जी ने आदी ग्रांथ जानिके गुरु ग्रांथ सही जड़ा आज रूप सी उसनों रचिया सी ते इस सोपित किता सी ते उसनों उस वक्त पोथी सही क्या जानदा सी 1644 वी देविच ओनाने कीता सुखमनी साहिबी गुरू अर्जन देव जी दी ही रचना है गुरू गोबिन सिंग जी गुरू गोबिन सिंग जी ने दसम गरंथ जनी के अपना संपूरन शिरी गुरू गरंथ साहिब सी उस दी पूरी जेड़ा कम कार्जिकारी सो संपूरन करवाई वार शिरिप गोती जी की बचित्र नाटक, अकाल उस्तत, चंडी दी वार, जाब साहिब चंडी चरित्र, ज्यान प्रबोध, चोवी अवतार, खासे दी महमा, स्वय अथे एक बहुती इंपोर्डन जफर नामा वी जेड़ गोविन सिन्धी दी ही रचना सी जफर नामा गुरु जी ने 1106 ये दे विच लिखया सी दीना जिला फ्रीद कोर दे विच लिखया सी अथे किसनू लिखया सी ओरइन जेवन लिखया सी अते इस दे विच 111 पत दे विच उन्ना ने इसनों लिखिया सी उन्ना ने इस जफर नामे दे विच जड़ा औरंग जेव सी उसनों लानता पाईया कि किस तरीके नार उनने उसने अनादपूर साहब दे विच जैड़ा गुरू साहब जी दे पिट पिछे वार कीता ते उनने कि ते इस तो लावा उनने जैड़े साहब जादे शहादत हो गई सी उनने इस जफर नामे दे विच मतल और अरंग जेवनू काफी लानता पान्या अते आउननू अपने बचना दा पका नहीं दस्या ते इस तो बाद इलावा गुरू गोविन सिंग जी मार्ग गुरू गोविन सिंग जी जेड़ा मार्ग सी 1973 दे विच बनाया गया सी एहे शुरुवाती चार मही नच बनाया गया सी दास्तो तेरा अप्राइल 1973 में एक बहुत ही बड़ा जेड़ा नगर की इतन अरंबिया गया एहे जेड़ा मार्ग है गागा एहे अनांदपुर साहिब तो दमदमा साहिब साबो की तलवंडी बठिंडा तक दा है और एह से सो चाली किलोमेटर तक लंब है एहे जेड़ा गुरु गोबिन सिंग मार्ग है एहे एक्यानवे इतिहासिक स्थाना नो आपस दे विच जोड़ दे ते दो सो बाई पिंडा दे विच दी लंगदा है हां जी इस तो बाद अगली स्लाइड दे विच आपा करांगे पंच प्यारें दे बारे पंच प्यारे जिमे के पाई दिया सिंग जी पाई दिया सिंग जी दा पहला नाम सी पाई दिया राम जो के लहोर दे एक खत्री परिवार दे सन पाई तरम सिंग जी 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 दा पहला नाम सी तरम दास ए दिल्ली दे एक जोन सन, पाई मोहकम सिंग जी, एन दा पहला नाम मोहकम चांद सी, ए दवार का गुजरात दे, रैनवारे सन ते छपाई रंगाई दा काम कर दे सन, पाई साहिब सिंग जी, जिन दा पहला नाम साहिब चांद सी, ए बीदर करनाट का दे सन ते एक नाई सन, पैह हिम्मद सिंग जि जी जिन्हात पहला नामं सी हिम्मद राई ते ये जगनाथ ओड़ इसा दे सान ते एक माश्कि सान इस तो बाद अगली स्लेट दे विच पढ़ांगे के गुरू गोबिन सिंग जी ने केडियां केडियां लड़ाया लड़ियां सान के इस दिगे ना लड़ियां सान किते होन्या सान ते कोदों होन्या सान तब तो पहला ता जी आजन्दा पंगाणी दा जुद जो के पंगाणी विखे 1688 दे विच होया एक गुरु गोबिन सिंग जी ते राजा पीम चंद दे होर पहाडी राजा दे विच कार होया सी ते गुरु जी दी ही दे विच जेत प्राप्त होई सी नदान दी लडाई होई 1690 दे विच एक गुरु जेडे होन गुरु जी सन अते पहाडी राजा सन पीम चंद सन वाफ दे विच एक मित्र बन गे सन दोस्त बन गे सन ता ए लड़ाई उन गुरू जी ते पहाडी राजया ने अलिफ खांदे खिलाफ लड़ी सी ते गुरू जी ते पहाडी राजया दी ही जित होई सी फिर इते दोनों ही लड़ाइयां साने जाद रखन वाली गाला वि इही लड़ाइयां दोनों ही खाल सा पांथ दी साजना तो पहला होगा सोला सनरी अनी में इसली दे विच होंया फेर इस तो बाद खालसा पांधी साजना तो फेला जड़ा योद होया ऐस नांदपूर साहब दा पहला योद होया स्तारा सो एक दे विच होया होन एते गुरू जी एते फिर राजा पीम चांद दूसरे पहाडी राजां दे विच कार होया इस दे विच गुरू जी दी फिर जित होई इस तो बाद फिर निर्मो दी लड़ाई होई निर्मो दी लड़ाई सतारा सो दो दे विच होई एक गुरू जी ते राजा पीम चांद दे विच का रही होई ते गुरू जी ने फिर इस दे विच जित प्राप्त कीती इस तो बाद बसॉली दी लड़ाई होई बसॉली दी लड़ाई 1702 दे विच होई एक गुरू जी पीम राजा पीम चांद सी हो दे विचकार ही हुई ते गुरू जी ने इस दे विच फेर जट प्राप्त कीती इस तो वा अनादपुर सहब दी दूजी लडाई हुई जो के 1704 दे विच हुई एक गुरू जी अते वजीर खान एक गुरू जी अते दूसरे पहाड़ी मुगर राजे सी होना दे विचकार हुई इस दे विच वजीर खान दी जट तो हुई सी इस दे फालस रूप की सी ते गुरू जी ने जटा नादपुर सहब दा किला सी गा ओहो छड़ना प्या सी ते इस दो बादी परिवार भी छोड़ा हुई आते सहब जादया दी जड़ी शहादत होई फिर चमकौर साब दी लड़ाई होई चमकौर साब दी लड़ाई इस तरह सु चार दे विच होई एक गुरू जी अते मुगल फॉजान विच का रही होई इस दे विच भी मुगल फॉजान दी ही जट रही ते इस दे विच गुरू जी दे दोस्त पुतर गुरू बाबा जीत सिंग जी ते बाबा जो जार सिंग जी जड़े सन ओ पैंतिस सिखास में जड़े लड़ाई दे विच शीद होगई फिर खिदराने दी लड़ाई होई खिदराने दी लड़ाई स्तार असव पांजी स्वीन होई गुरू जी यते मुगल फॉजान दे विच कार होई इस दे विच गुरू जी दी जट प्राग्त होई इस दे विच जड़े चाली मुक्ते गुरु जी नू बे दावा लिखके दे गए सन ते उना ने फिरा के गुरु जी दी मदद कीती यते युद्ध दे विच मतल ही सालिया यते उथे शहादत हासल कीती गुरु जी ने वे दवा पाड़ के उनने चाड़ी मुक्तियां दा नाम देता इस तो बाद अगली स्लेट देविच हैगा जी जड़े अपने वक वक जड़े पांच ताखत नेंगे और कित्थे नेंगे तो उनने जत्यदार साहिब को आनेंगे पहला तक्त जी शिरी अकाल तक्त साहिब एम मरसर पंजाब देविच है जी इस दे जत्यदार ने ग्यानी हरपरीद सिंग जी शिरी दमदमा साहिब तलवंडी साबो बठिंडा इस दे जत्यदार हन ग्यानी हरपरीद सिंग जी जो के कार्जवाग दे तौरते काम कारे हैं शिरी केशगड साहिब जो के अनंदपुर साहिब पंजाब दे विच है इस दे जतेदारहन ग्यानी रगबीर सिंग जी फिर शिरी पतना साहिब जो के पतना साहिब बिहार दे विच है इस दे जते दारहन ग्यानी रंजीस सिंग जी शिरी हजूर साहिब जिस दे जोकिस्तान ना देड़ साइब महारास्टर दे विच है दे जते दारहन ग्यानी कुलवांत सिंग जी मैंनो अमीद है कि जड़ी वीडियो थाट जरूर काम आई होगी तुसी इस तो अपनी जड़े में लादा नोट्स भी परपेर कार सकते हो ते मैं बहुत वदिया जड़े त्यार की थे सान शॉर्ड दे विच ते बहुती काट समय दे विच तुसी कि तो ते रिवीजन भी दे सकते हो जेकर वीडियो पसंदा आई ता जरूर दस्ते हो इससे तरह जुड़े रहे हैं ली बहुत बहुत आनवाद इक नवी वीडियो देना और फेल मिलांगे सत्रिया काल जी